साथियों नमस्कार आप देख रहे हैं राजमहिल का द्रश्य बहुत ही खुब सुरह द्रश्य और फिर एक बार राजमहिल में आने का मुखा मिला कहते हैं कि जिनके भाग्य में लिखी होती है वही यहां आते हैं तो मैं तो बहुत बाग्यशाली हूँ कि मुझे समय समय पर आने का मुखा मिलता ही रहता है तो दीकिया अलग्षादी मेवार से नारेन लाल जी और उनके बच्चे और उनकी गाहों की बच्चे मिले हैं इस्टा गाहम पर उनके फोलवर से हमेशा उनके बारे में देखते रह हैं और सुन्दर मैल का दरश्चे देख सकते हैं तो देखिए यहां आदर और संस्कार का एक बहुत बेज़ोड गटबंदर है तो अकुती संस्कार में मेवार हमेशा अग्राणी रहा है मेवार हमेशा मेवार की प्रंप्रा मेवार की सब्यता मेवार का सबसे बड़ा ग्यास रहा है कुछ मीठा मेठाले ते चले चला हर गाले आयो इसे निले नाले तो देखे कितने परिटक यहां पर आखते हैं इसे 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 जाए अधिया आप आएं में सबसे कद में लोगा डाल जाएं ने थो थो रहें तो ओंडो कि यहां कना अधिया लेती ते अधियल अधिया अधिया जेए कि यहां कि प्रिदो कार का पूरा पूरा आरंद । तो मेरा लक्षाक्नी मेवासाब वोस्के वाव बिलनेगे हुआ तो मेरा लक्षाक्नी मेवासाब वोस्के वोस्के विए जिकर्शाचए वाव बिलनेगें तो मेरा लग्षाक्नी मेवावल्चा भूक्षा. फित्रश्य यह हैं देख सकते हैं किता गजब और और अब अब आप लोट वारी पेखें में अना रावाजब निया रहाँ जाए